टाइम सेविंग भी होती है और मनी सेविंग भी होती है। बहुत सारे मैन्युफैक्चरर आपके सामने हाथ जोड़कर खड़े होंगे। क्यों? क्योंकि जिसके पास आप उन चुनिंदा लोगों में से हैं जो सच में अपने जीवन में एक बड़ी इंडस्ट्री खड़ी करना चाहते हैं, बड़ा ब्रांड डेवलप करना चाहते हैं। कैसे आप Contractual Manufacturing करा के बड़े-बड़े ब्रांड्स की तरह अपने आप को एस्टेब्लिश कर सकते हैं। दोस्तों नमस्कार, आपने जो थंबनेल देखकर इस वीडियो पर क्लिक किया है ना, इसका मतलब यह है कि आप Contractual Manufacturing के बारे में जानना चाहते हैं। आप में से बहुत सारे लोगों के मन में ना बिजनेस को लेकर एक बेहतरीन आइडिया है, वो बहुत अच्छा प्रोडक्ट डेवलप कर सकते हैं, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि manufacturing सेटअप लगाने के लिए उनके पास पैसा नहीं है। अब जब तक manufacturing सेटअप नहीं लगेगा प्रोडक्शन नहीं होगा, प्रोडक्शन नहीं होगा तो मार्केट में प्रोडक्ट बिकेगा कैसे? यहां इसी समस्या का समाधान है Contractual Manufacturing. आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप बिना प्रोडक्शन सेटअप लगाए, बिना manufacturing सेटअप लगाए अपने ड्रीम आइडिया, ड्रीम प्रोडक्ट को Contractual Manufacturing के जरिए डेवलप करा के आसानी से मार्केटिंग करके और सेल्स करके बिजनेस को स्टैंड कर सकते हैं। तो मैं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited, आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। और आज हम जानेंगे the power of contractual manufacturing, किस तरह से बड़े-बड़े ब्रांड्स केवल मार्केटिंग और सेल्स प्रमोशन के जरिए बहुत सारा सेल ग्रैब करते हैं और जरूरत पड़ने पर प्रोडक्शन जो होता है वो स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरर से कराते हैं या ओईएम वेंडर से कराते हैं। तो हम बात समझते हैं कि क्या है Contractual Manufacturing. अब यहां पर Contractual Manufacturing में ना दो तरह की स्ट्रेटेजी होती है, एक होती है केपीओ और एक बीपीओ। यहां पर इनका डिफरेंस समझना बहुत जरूरी है। नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्सिंग मतलब आपने किसी भी चीज की नॉलेज को outsource कर लिया है। मैं एग्जाम्पल के रूप में आपको ये बताने वाला हूं। दूसरा होता है बीपीओ मतलब बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग। यहां पर मान लीजिए आपका कोई मैनेजमेंट कॉलेज है और वहां पर पर्टिकुलर बीएड के एग्जाम की तैयारी कराई जाती है। अब यहां पर आपको जरूरत पड़ती है किसी ऐसी फैकल्टी की जो किसी अन्य विषय पर स्टूडेंट्स को ट्रेन कर सके। ऐसे में उस फैकल्टी को हायर किया जाता है, इसको बोलते हैं नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्सिंग। लेकिन अगर आपको अपने बिजनेस में किसी प्रोडक्ट को डेवलप कराने के लिए कोई कंपनी चाहिए तो बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग कहते हैं। यार डिफरेंस समझना बहुत जरूरी है। तो पहले ये डिफाइन करना कि भाई आप जो स्ट्रेटेजिक आउटसोर्सिंग करेंगे वो नॉलेज की करने वाले हैं या बिजनेस की करने वाले हैं। Next, production by third party manufacturer. यहां पर जब आप बिजनेस की बात करेंगे ना, तो जो भी प्रोडक्ट आपके माइंड में है, जो भी डिजाइन आपके माइंड में है, जो भी चीज आपने डेवलप की है, जिसका भी प्रोटोटाइप आपने बनाया है, अब उस प्रोटोटाइप के बाद प्रोडक्शन होना है और प्रोडक्शन के लिए सेटअप चाहिए। पर जो मैन्युफैक्चरर ऑलरेडी उस सेटअप को लेके बैठा है उसको वो प्रोटोटाइप देना है, अपनी रिक्वायरमेंट देनी है और प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर कराना है। यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि आपकी कोर कॉम्पिटेंस क्या है, ये समझना बहुत जरूरी है। अब कोर कॉम्पिटेंस का मतलब समझ लीजिए, आज काफी सारी कंपनीज ना नए नए प्रोडक्ट्स को डेवलप करती हैं, उनके प्रोटोटाइप तैयार करती हैं, मार्केट में रिसर्च करती हैं, प्रोडक्ट की सैंपलिंग टेस्ट करती हैं और उसके बाद मैन्युफैक्चरर को प्रोडक्ट बनाने के लिए दे देती हैं। तो यहाँ पर आपका कोर कॉम्पिटेंस क्या है? आपने प्रॉपर डिजाइनिंग कर सकते हैं, आप प्रॉपर मार्केटिंग कर सकते हैं, लेकिन प्रोडक्शन के लिए आपको एक सपोर्ट चाहिए। तो ऐसे में बहुत सारे मैन्युफैक्चरर आपके सामने हाथ जोड़कर खड़े होंगे। क्यों? क्योंकि जिसके पास सेल है वही व्यापार का किंग है। मैन्युफैक्चरर तो सपोर्ट एंड सर्विस देने के लिए हमेशा बैकएंड में तैयार रहता है। एक बात को अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा कि आपकी कोर कॉम्पिटेंसी क्या है कि आप अच्छा प्रोडक्ट डिजाइन कर सकते हैं, मार्केटिंग कर सकते हैं, ब्रांड जनरेट करके मार्केट में सेल जनरेट कर सकते हैं। अब आपको जरूरत है मैन्युफैक्चरर की, एक ऐसे व्यक्ति की जो आपके लिए एक्सपर्टीज और एफिशिएंसी के साथ manufacturing कर सके। तो आप ऐसे व्यक्ति का फायदा उठा सकते हैं जो इस काम में एक्सपर्ट है, मतलब राइट मैन्युफैक्चरर को आप अपॉइंट करके उनके थ्रू प्रोडक्शन करा के आसानी से मार्केट में सेल जनरेट कर सकते हैं। तो अब डिटेल में समझ लेते हैं कि क्यों बड़े-बड़े ब्रांड्स Contractual Manufacturing कराते हैं और कैसे आप Contractual Manufacturing करा के बड़े-बड़े ब्रांड्स की तरह अपने आप को एस्टेब्लिश कर सकते हैं। तो यहां पर सबसे पहली बात क्या है? कॉस्ट सेविंग। ध्यान रखिएगा, आपकी मार्केट में प्रोडक्ट की एक डिमांड है, उस डिमांड को फुलफिल करने के लिए ना आपको full efficiency of production unit को चलाना है, लेकिन अभी आपकी जो मार्केट में डिमांड है वो इतनी नहीं है कि आप फुल एफिशिएंसी से Production यूनिट को चला सकें। तो जो व्यक्ति Contractual Manufacturing कर रहा है, जब आप उससे मटेरियल बनवाते हैं तो आपकी कॉस्ट कम आती है। फॉर एग्जाम्पल, किसी भी फैक्ट्री को चलाने के लिए फिक्स कॉस्ट और वेरिएबल कॉस्ट होती है। फिक्स कॉस्ट मतलब रेंट, इलेक्ट्रिसिटी और बहुत सारे ऐसे खर्चे जो देने ही देने हैं। वेरिएबल कॉस्ट का मतलब हो रहा है रॉ मटेरियल की कॉस्ट। तो जितना ज्यादा प्रोडक्शन होगा उतनी ज्यादा कॉस्ट जो होगी वो घटती चली जाएगी, एवरेज कॉस्ट घटती चली जाएगी। तो आपका जो, अ, Contractual manufacturer है वो ऑलरेडी यूनिट्स बना रहा है। मैं कहता हूं कि आपको यूनिट बनती है, जरूरत है 500 और वो बनाता है 2000 यूनिट पर डे। अगर आप इस व्यक्ति से बनवाते हैं तो उसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम आएगी, जिसकी वजह से आपको प्रोडक्ट सस्ता पड़ेगा और आप आसानी से ज्यादा प्रॉफिट पर उसको मार्केट में बेच सकते हैं। जो प्रोडक्ट आप मान लीजिए 100 रुपए का बनाते हैं तो आपका जो Contractual manufacturer है वो 60 रुपए का, 50 रुपए का आपको बना के देगा, क्योंकि उसकी एक्सपर्टीज उसमें है और उसके ऑपरेटिंग कॉस्ट कम है। तो यहाँ ये समझना बहुत जरूरी। दूसरी, स्पेशलाइज्ड रिसोर्सेज। आप स्पेशलाइज्ड किस चीज में है? आपने बताया कि सेल्स में है, मार्केटिंग में है, प्रमोशन में है, लेकिन मैन्युफैक्चरर जो एक्सपर्ट है ना, उसकी स्पेशलाइजेशन का इस्तेमाल करके आप ज्यादा बेहतर प्रोडक्ट डेवलप करा सकते हैं। Next, economic scale of manufacturing partner. जब आप ज्यादा अपने बिजनेस को स्केल अप कर लेते हैं ना, तो आपको ज्यादा प्रोडक्शन की जरूरत पड़ती है, लेकिन ज्यादा प्रोडक्शन को करने के लिए ज्यादा बड़ा सेटअप चाहिए। तो बार-बार नंबर ऑफ सेटअप को इंक्रीज करने की अपेक्षा आप नंबर ऑफ वेंडर्स को और ज्यादा इंट्रोड्यूस कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमारी कंपनी में हम दिल्ली में manufacturing करते हैं, दिल्ली की जो मार्केट है उसको तो हम पूरा करते ही हैं, दिल्ली के आसपास का एरिया पंजाब, यूपी, हरियाणा, राजस्थान, इसको हम आसानी से कवर कर लेते हैं। लेकिन जब हमारे प्रोडक्ट की डिमांड साउथ इंडिया में बढ़ने लगी तो हम स्टार्टिंग दौर पे यहां से सप्लाई करना वहां शुरू करने लगे। लेकिन जैसे जैसे डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ने लगी तो हमने वहीं पर Contractual Manufacturing कराना शुरू कर दिया, क्योंकि दिल्ली में प्रोडक्शन करके माल को भेजना अपने आप में एक बड़ी कॉस्ट इन्वॉल्व करता है और वहीं पर Contractual Manufacturing कराने में टाइम सेविंग भी होती है और मनी सेविंग भी होती है। तो यहां पर आप अपने बिजनेस को आसानी से स्केल कर सकते हैं। जैसे वाटर बॉटलिंग प्लांट है, है ना, अगर ऋषिकेश में अगर कोई प्लांट है वहां पर बॉटलिंग की जा रही है तो जितने का पानी नहीं है ना उससे ज्यादा उसको ट्रांसपोर्ट करके चेन्नई भेजने में कॉस्ट लग जाएगी। तो राइट तरीका क्या है कि वाटर बॉटलिंग प्लांट वहां भी होना चाहिए। आज बड़े-बड़े ब्रांड्स मल्टीपल मैन्युफैक्चरर्स से अपने प्रोडक्ट की manufacturing कराते हैं। हम लोग टाटा कंपनी के लिए भी Contractual Manufacturing करते हैं, हम नॉर्थ इंडिया की manufacturing करते हैं और हमारे ऐसे बाकी मैन्युफैक्चरर इंडिया के अलग-अलग राज्यों में उनके लिए manufacturing करते हैं और आसानी से प्रोडक्ट का डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो हम Contractual Manufacturing कराते भी हैं और दूसरों के लिए Contractual Manufacturing करते भी हैं। तो जब आप बिजनेस को स्केल अप करेंगे ना तो आपको दोनों ही अपॉर्चुनिटी मिलना शुरू हो जाएंगी। उसके बाद उनकी एक्सपर्टीज का एक्सेस हमें मिल जाता है। भविष्य में अगर हमें manufacturing सेटअप लगाना है तो एडवांस टेक्नोलॉजी की पूरी नॉलेज हमें एडवांस में मिल जाती है। उसके साथ में एक्सेस टू एडवांस टेक्नोलॉजी, वो किस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं उसका पूरा पता चल जाता है। उसके बाद एक्सेस टू स्पेशलाइज्ड स्किल, कहते हैं ना हर काम को करने के लिए कोई ना कोई विशेषज्ञ होता है, लेकिन जब विशेषज्ञ से काम कराते हैं तो विशेषज्ञ आपके साथ जुड़ जाते हैं, जिसका बेनिफिट आपको भविष्य में भी होता है। उसके बाद आप आसानी से अपनी कंपनी को इस तरह से डेवलप कर लेते हैं कि आप फोस्टरिंग इनोवेशन करें, मतलब लगातार नए नए इनोवेशन लेकर आएं। आप देखिए कि एक कंपनी जब एक प्रोडक्ट को लेकर आती है, थोड़े ही टाइम के बाद उसमें नए फीचर एड ऑन कर देती है। क्यों? क्योंकि manufacturing कोई और कर रहा है, कंपनी का काम है रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के थ्रू नए नए प्रोडक्ट का इनोवेशन करना, नए नए डेवलपमेंट करना, रिसर्च करके अपने प्रोडक्ट को और बेहतर बनाना। आप देखिए कंपनी के एडवर्टीजमेंट में भी होता है ना, coming with new features, coming with new technology. दोस्तों अगर आपने इस वीडियो को यहां तक देख लिया है ना तो समझ लीजिए आप उन चुनिंदा लोगों में से हैं जो सच में अपने जीवन में एक बड़ी इंडस्ट्री खड़ी करना चाहते हैं, बड़ा Brand डेवलप करना चाहते हैं। जरूरत हो चीजों को ठीक से समझने की। अब बात करते हैं कि कौन-कौन सी ऐसी इंडस्ट्रीज हैं जहां पर Contractual Manufacturing की जा सकती है। दोस्तों हर इंडस्ट्री में Contractual Manufacturing कराई जा सकती है, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक्स हो, फार्मास्यूटिकल हो, रेडीमेड गारमेंट हो, मशीनरी एंड टूल्स हो, ओईएम सेगमेंट हो, बताऊंगा क्या होता है ओईएम सेगमेंट, मर्चेंट एक्सपोर्टर हो, मर्चेंट ट्रेडर हो। जैसे इलेक्ट्रॉनिक में आप देखिए एप्पल, एप्पल का अगर आप मोबाइल फोन देखेंगे ना तो वहां नीचे एक छोटी सी लाइन लिखी होती है, डिजाइन इन कैलिफोर्निया। ये प्रोडक्ट, ये सॉफ्टवेयर, ये सिस्टम, ये डिजाइन कैलिफोर्निया में डिजाइन हुआ है, लेकिन इसकी manufacturing कहाँ हो रही है? चाइना में। और अब तो टाटा वेंचर के साथ मिलकर इंडिया में भी एप्पल प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर कर रहा है। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में भी होता है कि आपने कोई वैक्सीनेशन बनाई, आपने कोई दवाई का फॉर्मुलेशन बनाया, तो उस फॉर्मुलेशन को आप सेल आउट भी कर सकते हैं। उसको कॉपीराइट कराने के बाद आप अपने Brand से Contractual Manufacturing कर सकते हैं। तो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में भी ऐसा हो रहा है। रेडीमेड गारमेंट में कैसा हो रहा है कि रीबॉक है, Puma है, Nike है, Adidas है, है तो सारे अलग-अलग Brand, लेकिन उसके बावजूद कई बार ऐसा हुआ है कि इन सभी का सैंपल प्रोडक्ट एक जैसा है। मतलब मटेरियल, जैसे मैं बात करूं रीबॉक, Puma, Nike, Adidas और हमारा मेटा स्पोर्ट्स।
हम सभी जिस फैब्रिक का इस्तेमाल करते हैं वो ताइवान से आता है, तो ताइवान के इंपोर्टर यहाँ बैठे हैं, उनसे मटेरियल लेते हैं और अलग अलग फैक्ट्री से प्रोडक्शन करा रहे हैं। कई बार तो ऐसा भी हुआ है कि एक ही मैन्युफैक्चरर मल्टीपल ब्रांड्स के लिए अलग अलग डिजाइन उनके स्पेसिफिकेशन के आधार से manufacturing कर रहा है, है ना। तो रेडीमेड गारमेंट हो गया, मशीन एंड टूल में बॉश है, हिताची है, और भी ऐसी कंपनी जो दूसरे पार्ट्स दूसरी कंपनी के लिए बना रही है। अगर आप ध्यान से देखें तो कुछ समय पहले नोकिया के मोबाइल फोन बहुत फेमस थे। आपको जान के आश्चर्य होगा क्योंकि हमारा टेक्निकल इंस्टीट्यूट है, तो इस वजह से मैं आपको बता रहा हूं कि नोकिया के मोबाइल फोन के अंदर जो सर्किट बोर्ड लगा होता है, मतलब मेन मदरबोर्ड जो होता है, वो बैंक्यू का था, जबकि बैंक्यू के खुद के फोन नहीं बिक रहे। नोकिया के लिए contract manufacturing कर रहे हैं क्योंकि लोगों का ट्रस्ट नोकिया पर जा रहा था। तो इलेक्ट्रॉनिक एंड टूल्स इक्विपमेंट्स भी होता है। ओईएम सेगमेंट, टाटा है, महिंद्रा है, अशोका है, हुंडई है, होंडा है। अगर आप इनके प्रोडक्ट्स देखेंगे ना तो वो फाइनल प्रोडक्ट है, लेकिन उस फाइनल प्रोडक्ट में जितने भी कंपोनेंट लगे हैं उसको बनाने वाले अलग लोग हैं। जैसे लाइट देखेंगे तो कोई और कंपनी बनाती है, लॉक्स देखेंगे तो मिंडा कंपनी बनाती है, पेंट लगा हुआ है तो एशियन का लगा हुआ है, उसमें जो टायर लगे हुए हैं एमआरएफ के लगे हैं, ग्लास लगा हुआ है सेंट गोबिन का है, लेदर फैब्रिक कोई और कंपनी कर रही है। तो ओईएम ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर उस प्रोडक्ट को पूरी असेंबली लाइन को पूरा करने के लिए जितनी भी चीजों की रिक्वायरमेंट है वो अलग अलग कंपनीज बना रही होती हैं, तो वो भी Contractual manufacturing का ही पार्ट होता है, है ना। उसके अलावा मर्चेंट एक्सपोर्टर है, अलीबाबा केवल प्लेटफॉर्म नहीं देता आपको सेल के लिए, अलीबाबा आपको ये भी कहता है कि अगर आप ट्रेड करना चाहते हैं तो आप अलीबाबा को सेल आउट करो, अलीबाबा पूरे वर्ल्ड में उस प्रोडक्ट को सेल करेगा। Contractual manufacturing का फायदा कब आपको होने वाला है, ध्यान रखिए, अगर आपके पास रिस्पॉन्डिंग टू डिमांड है तो आपको Contractual manufacturing करानी चाहिए। जैसे आपका कोई प्रोडक्ट लॉन्च है, जैसे जब हमने मेटा स्पोर्ट्स को लॉन्च किया था ना, तो पहले हमने फैक्ट्री प्रोडक्शन सेटअप नहीं लगाया, हमने क्या किया, Contractual manufacturing पर प्रोडक्ट बनवाए, सैंपल बनवाए, प्रोडक्ट को लॉन्च किया, उसकी टेस्टिंग की, जब प्रोडक्ट अप्रूव हो गया तो अपने उन वेंडर्स में से सिलेक्शन कर लिया कि कौन कौन से वेंडर हमारा माल बनाएंगे, कौन कौन से मैन्युफैक्चरर हमारा माल बनाएंगे। तो Contractual manufacturing प्रोडक्ट लॉन्चिंग के लिए कर सकते हैं। सडन मार्केट शिफ्ट, अचानक से आपकी मार्केट शिफ्ट हो गई। अब मार्केट शिफ्ट का मतलब होता है कि प्रोडक्ट आप एक तरह का बना रहे थे, ऑटोमेटिकली दूसरे तरह के प्रोडक्ट की डिमांड आपके पास आ गई। जैसे मान लीजिए आपके पास ऐसी मशीन्स हैं जिस पर आप रेडीमेड गारमेंट प्रोडक्ट बनाते हैं, अचानक से आपके पास स्पोर्ट्स गारमेंट की डिमांड आ गई, तो मशीन एंड इक्विपमेंट्स अलग है। ऐसे में आपको जरूरी नहीं कि नया सेटअप लगाना है, तो जो स्पोर्ट्स गारमेंट बना रहा है उससे Contractual manufacturing कराएं। इंक्रीज इन डिमांड, अचानक आपकी डिमांड बढ़ गई, आपकी मार्केट में एक तरह से इंफॉर्मेशन है वायरल होने लगी, कंज्यूमर आपके प्रोडक्ट को पसंद करने लगा, माउथ पब्लिसिटी होने लग गई और डिजिटल मार्केटिंग पे आपने पैसा खर्च कर दिया, अचानक से डिमांड इंक्रीज हो गई, तो आप बाकी लोगों से भी Contractual manufacturing करा सकते हैं। flexibility रहती है कि किस तरह का प्रोडक्ट किस तरह की टाइमलाइन के अंतर्गत किस तरह के मैन्युफैक्चरर से करानी है, ये सारे बेनिफिट आपको होते हैं। उसके अलावा कई बार क्या होता है, डिमांड जो होती है वो सीजनल होती है।
जैसे आप वुलन manufacturing आपका सेटअप है, है ना, जैसे मोतीलाल ओसवाल है तो मोतीलाल ओसवाल का वुलन का बहुत बड़ा काम है, लेकिन जैसी गर्मियां आती हैं तो वहां पर अलग तरह का फैब्रिक, अलग तरह की डिमांड होती है। तो उन्होंने Brand जनरेट किया हुआ है ओसवाल, और ओसवाल Brand के अंतर्गत वो मल्टीपल मैन्युफैक्चरर से अपने फैब्रिक के हिसाब से गारमेंट बनवाते रहते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स में भी ऐसा ही होता है। इसके अलावा एफएमसीजी में भी होता है। जैसे सर्दियां हैं तो च्यवनप्राश की डिमांड है, तो आप च्यवनप्राश उन कंपनी से बना सक-, बनवा सकते हैं जो रेगुलर च्यवनप्राश ही बना रहे हैं, है ना। ऐसे आइसक्रीम है तो आपको आइसक्रीम का प्रोडक्ट किससे बनवाना है, जो आइसक्रीम बनाने में एक्सपर्ट है। इसके अलावा आप पतंजलि का एग्जाम्पल आप देख लीजिए ना, सारे प्रोडक्ट क्या पतंजलि खुद बना रहा है? नहीं ना, वो उनकी मार्केटिंग कर रहे हैं, उनकी ब्रांडिंग कर रहे हैं, मार्केट में सेल जनरेट कर रहे हैं और Contractual Manufacturing करा रहे हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जिसका कस्टमाइजेशन होता है। जैसे हम जो किचन बनाते हैं वो हंड्रेड परसेंट कस्टमाइज प्रोडक्ट है, तो ऐसे में बहुत सारे ब्रांड्स जो कस्टमाइजेशन नहीं करते वो कस्टमाइजेशन के लिए हमसे Contractual Manufacturing कराते हैं, और मैन्युफैक्चर होने की वजह से हम Contractual Manufacturing किसी और से नहीं कराते, हमारा खुद का manufacturing सेटअप है। लेकिन अगर आपको जरूरत पड़े तो आप किसी और से भी Contractual Manufacturing करा सकते हैं। जैसे हम लोग एक प्रोडक्ट डेवलप करते हैं और वो प्रोडक्ट है बाथरूम वैनिटी। बाथरूम वैनिटी तो मास प्रोडक्शन में भी बनती है, एक जैसी बाथरूम वैनिटी आप मार्केट में चले जाएं तो होलसेल में आपको मिल जाने वाली है, पर हमारे पास वो क्लाइंट आता है जिसको कस्टमाइज बाथरूम वैनिटी चाहिए, उसके गेट का साइज छोटा है, एंट्री का साइज छोटा है, या कोई ट्रायंगल है, या कोई एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट है, तो वो लोग कस्टमाइज बाथरूम वैनिटी बनाते हैं। तो आप जब कस्टमाइज प्रोडक्शन कराते हैं ना, तो वहां आपको बेनिफिट ये होता है कि आप बाउंडेड नहीं होते लार्ज क्वांटिटी के लिए, आप लगातार जरूरत पड़ने पर चीजों को बना सकते हैं, शॉर्ट टर्म कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों अब ये समझते हैं कि भाई Contractual Manufacturing अगर हमें करानी है तो मैन्युफैक्चरर को साइन अप करने से पहले हमें कौन-कौन सी बातें देखनी है। नंबर वन, उसको ये बताना है कि आप अपने कस्टमर के लिए क्या प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं और किस तरह का आपका प्रोडक्ट आप मार्केट में लॉन्च करने जा रहे हैं या बेचना चाहते हैं। मतलब आपके प्रोडक्ट की फुल स्पेसिफिकेशन, चाहे वो वेट हो, साइज हो, क्वालिटी हो, कमिटमेंट हो, नंबर ऑफ पीसेज हो, वो आपको पूरा का पूरा लिस्टिंग करके उसको देना है कि मेरा प्रोडक्ट इस तरह का चाहिए, ये स्टैंडर्ड मेंटेन करना है हमें। Equipment and asset of the company, जिस मैन्युफैक्चरर से आप माल बनवाने वाले हैं ना, वो किस तरह के इक्विपमेंट यूज कर रहा है, किस तरह के एसेट्स उसके पास है और कितनी उसके पास प्रोडक्शन कैपेसिटी है, उसकी स्ट्रेंथ कितनी है लेबर की। कहीं ऐसा ना हो कि आपके पास, अ, डिमांड बढ़ जाए और वो आपकी डिमांड को पूरा ना कर पाए। तो उसके प्रोडक्शन सेटअप की मैक्सिमम कैपेबिलिटी कितनी है ये भी चेक करना जरूरी है, और साथ में किस तरह के प्रोफेशनल्स उसके साथ हैं। रेगुलेटरी एंड कंप्लायंसेज, क्या वो व्यक्ति गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बनाए गए रूल एंड रेगुलेशन को, manufacturing सेटअप से संबंधित रूल एंड रेगुलेशन को फॉलो कर रहा है या नहीं, कौन कौन से कंप्लायंसेज उसने पूरे किए हैं। कहीं ऐसा ना हो कि जैसे ही आपकी मार्केट में डिमांड जनरेट हो, पता लगे उस मैन्युफैक्चरर के पास ये कंप्लायंसेज पूरे नहीं थे, उसकी फैक्ट्री सील हो गई। ऐसे में आपका बिजनेस एक तरह से कहीं ना कहीं बहुत बड़े नुकसान में आ जाएगा। उसके बाद द डिग्री ऑफ स्केलेबिलिटी, कि क्या वो मैन्युफैक्चरर इस माइंडसेट का है कि अगर जरूरत पड़े तो वो अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी को बढ़ा सकेगा।
यदि हाँ, तो ऐसे व्यक्ति से आपको टाई अप जरूर करना चाहिए। उसकी लोकेशन हमें देखनी है कि वो लोकेशन इस तरह की हो जहां से आप इजी टू एक्सेस हो पाएं, आपका मटेरियल सही समय पर सही ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट के साथ आपके पास पहुंच सके, और साथ में डोमेन एक्सपर्टीज, वो व्यक्ति उस काम का विशेषज्ञ होना चाहिए। अगर आप स्टार्टअप फंडिंग इवेंट वाले प्रोग्राम को देखेंगे ना, तो वहां पर यह देखा गया कि कुछ लोग कहते हैं मैं ये भी काम करता हूं, मैं ये भी काम करता हूं, तो इन्वेस्टर ने उनकी कंपनी में इन्वेस्ट नहीं किया क्योंकि उसका फोकस किसी एक पर्टिकुलर काम पर नहीं है। तो हमें यह भी देखना है कि वो व्यक्ति किस डोमेन का एक्सपर्ट है, जिस प्रोडक्ट में हम उसके साथ काम करने जा रहे हैं अगर उसमें एक्सपर्ट है तो डेफिनेटली उसके साथ काम करें। फ्रेंड्स, अगर आप अपने बिजनेस को नेक्स्ट लेवल ले जाना चाहते हैं ना, तो सेल जनरेट करने के लिए आपको चाहिए राइट सेल्स स्ट्रेटेजी। बिजनेस का सेटअप बनाने के लिए चाहिए आपको राइट बिजनेस एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रेटेजी। आपको अगर एक्सपेंशन करना है तो एक्सपेंशन के लिए चाहिए आपको franchisee, dealership, distributorship, C and F, super stockist based strategy कि आपका बिजनेस किस दिशा में बढ़ सकता है। अगर आपको एक्सपोर्ट करना है तो एक्सपोर्ट से संबंधित आपको एक्सपर्टीज चाहिए। अगर आप इनमें से संबंधित कोई भी बात सीखना समझना चाहते हैं तो आप पर्सनल कंसल्टिंग के लिए मेरी टीम को कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरे जीवन का उद्देश्य है कि भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन तैयार हो सके। इसके लिए अपने बिजनेस टाइम के अलावा मैं लोगों को कंसल्ट भी करता हूं। मेरी कंपनी मेटास ओवरसीज लिमिटेड एक स्मॉल स्केल फर्म से मेटास ओवरसीज लिमिटेड तक पहुंची है और आज पूरे भारतवर्ष में हम फ्रेंचाइजी, डीलरशिप एंड डिस्ट्रीब्यूटरशिप के थ्रू काम करते हैं और हम एक्सपोर्ट भी करते हैं। और ये मेरे जीवन का उद्देश्य है कि मैं आपकी मदद भी करूं। तो कंसल्टिंग के लिए आप मेरी टीम को कांटेक्ट कर सकते हैं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।